Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं मैक्सवेल की समीकरणें। तो ये class 12 physics में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो ये वीडियो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। तो मैक्सवेल ने जो समीकरण दी वो समाकलन रूप में दी। मैक्सवेल ने विद्युत तथा चुंबकत्व के सभी नियमों को गणितीय सूत्रों में लिखकर चार समीकरण प्राप्त की, इन्हें मैक्सवेल के समीकरण कहते हैं। यानी विद्युत क्षेत्र वाले टॉपिक में से और चुंबकीय क्षेत्र वाले पार्ट में से जो है मैक्सवेल ने चार समीकरणें दी। तो मैक्सवेल ने विद्युत तथा चुंबकत्व के सभी नियमों को गणितीय रूप में जो समाकलन रूप में जो समीकरण दी उसे मैक्सवेल के समीकरण कहा गया। तो सबसे पहले है मैक्सवेल की प्रथम समीकरण, स्थिर विद्युत क्षेत्र के लिए गाउस की प्रमेय। तो प्रथम समीकरण जो है स्थिर विद्युत के लिए गाउस की प्रमेय है, या ये जो है गाउस के नियम से ली गई है, या फिर कहीं ये गाउस का नियम ही है जो मैक्सवेल की प्रथम समीकरण है। तो ये क्या है, तो किसी बंद पृष्ठ से निर्गत विद्युत क्षेत्र का फ्लक्स उस बंद पृष्ठ से संबंध कुल आवेश सिग्मा क्यू का वन अपॉन एप्सिलॉन डॉट गुणा होता है। यही जो है गाउस का नियम है विद्युत क्षेत्र से संबंधित। तो फाई ई जो कि है विद्युत फ्लक्स, ये बंद समाकलन ई डॉट डी ए होता है, तो वो किसके बराबर होता है, sigma Q upon epsilon dot. तो ये समीकरण प्रथम हो गई मैक्सवेल की समीकरण प्रथम। फिर है मैक्सवेल की द्वितीय समीकरण। तो स्थिर चुंबकीय क्षेत्र के लिए गाउस की प्रमेय। तो स्थिर चुंबकीय क्षेत्र जो गाउस का नियम था, तो वही जो है इस मैक्सवेल की द्वितीय समीकरण है। तो द्वितीय समीकरण जो है स्थिर चुंबकीय क्षेत्र के लिए गाउस की प्रमेय से ली गई है। तो ये क्या है, तो विद्युत क्षेत्र के समान ही चुंबकीय क्षेत्र के लिए गाउस की प्रमेय लिख सकते हैं, परंतु स्वतंत्र उत्तरी ध्रुव व दक्षिणी ध्रुव प्राप्त नहीं होगी। यानी कि हमें पता है कि जो चुंबकीय क्षेत्र रेखा है वह एन से एस की तरफ चलती है, तो वह स्वतंत्र प्राप्त नहीं होगी। अर्थात किसी बंद पृष्ठ से कुल चुंबकीय ध्रुव सामर्थ्य का योग सर्वदा शून्य होता है। यानी कि ये बंद समाकलन बी डॉट डी ए जो सर्वदा जो है जीरो के बराबर होगा। यही गाउस का चुंबकत्व से संबंधित नियम था और यही मैक्सवेल की द्वितीय समीकरण है। फिर मैक्सवेल की तृतीय समीकरण जो कि फैराडे व हेनरी के नियम से ली गई है। हमने जो है फैराडे का द्वितीय नियम पढ़ा था कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण के लिए फैराडे के द्वितीय नियम से प्रेरित विद्युत बल क्या होता है। तो फैराडे का द्वितीय नियम क्या था कि किसी चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन करते हैं तो प्रेरित विद्युतवाहक बल उत्पन्न होता है। तो जो प्रेरित विद्युत बल जो है उसका मान चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर के ऋणात्मक के तुल्य होता है। यानी कि प्रेरित विद्युत बल ई बराबर minus D phi upon D T होगा। फिर आगे हम जानते हैं कि किसी सतह से निर्गत कुल फ्लक्स फाई बी बराबर क्या होगा, बंद समाकलन बी डॉट डी ए, ये समीकरण तीन। तो प्रेरित विद्युत बल का सूत्र ई बराबर minus D phi upon D T होता है। तो यहाँ पर ई का मान जो है इसमें हम इस डी बी, तो ये विद्युत वाहक बल का जो सूत्र है इसमें हम फाइव बी या इसका मान रख देंगे तो ई बराबर माइनस डी, ये बंद समाकलन B dot D A upon D T, ये समीकरण चार हो गया। तो यदि चुंबकीय क्षेत्र परिवर्तित है तब क्या होगा, ये डी बी इसके अंदर आ जाएगा तो ये डी बी हो जाएगा D B upon D T, इसका समाकलन करेंगे, ये ऋणात्मक चिन्ह और ये डॉट डी ए, ये समीकरण पाँच। यदि चालक में विद्युत क्षेत्र का मान ई हो तो विद्युत वाहक बल ई बराबर बंद समाकलन ई डॉट डी एल, तो ये समीकरण छः और समीकरण पाँच बराबर समीकरण छः रखने पर क्या माइनस बंद समाकलन D B upon D T dot D A बराबर बंद समाकलन ई डॉट डी एल, ये समीकरण सात, यही मैक्सवेल की तृतीय समीकरण है जो कि चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र में संबंध दर्शाती है। उपयुक्त समीकरण फैराडे हेनरी नियम को व्यक्त करती है। इस समीकरण द्वारा परिवर्तित चुंबकीय क्षेत्र के कारण उत्पन्न विद्युत क्षेत्र के बीच संबंध प्राप्त होता है। अब है मैक्सवेल की चौथी समीकरण जो कि एम्पियर मैक्सवेल समीकरण के नाम से जानी जाती है। तो एम्पियर का नियम क्या होता है कि किसी बंद पृष्ठ से संबंध जो है चुंबकीय क्षेत्र का मान जो है उसमें गुजरने वाली कुल धारा का जो है मी डॉट गुणा होता है। तो यहाँ पर जो है मैक्सवेल की समीकरण में क्या होगा, ये बंद समाकलन बी डॉट डी एल बराबर मी डॉट आई, ये समीकरण एक हो गई। तो उपरोक्त समीकरण से मुक्त इलेक्ट्रॉन के प्रवाह से उत्पन्न धारा के लिए सही है, ये मुक्त इलेक्ट्रॉन से उत्पन्न धारा के लिए सही है, यानी जो विद्युत धारा होती है वो मुक्त इलेक्ट्रॉन से होती है, उसके लिए ये सही है। यदि परिपथ में ऐसे घटक भी उपस्थित हो जिससे धारा विद्युत क्षेत्र में परिवर्तन के कारण विस्थापन धारा जिसे आई ए के रूप में प्रवाहित होती हो, तब समीकरण एक में ये बंद समाकलन बी डॉट डी एल बराबर मी डॉट ए चालन धारा और ये विस्थापन धारा, ठीक है, दोनों का योग हो जाएगा। तो चूंकि विस्थापन धारा आई डी, यहाँ पर ये आई डी है, ये एप्सिलॉन डॉट बंद समाकलन D E dot D E upon D T और ये डॉट डी ए, ये तृतीय समीकरण। फिर जो है इस समीकरण के बराबर मी डॉट या आई सी अंदर गुणा हो जाएगा और mu dot I D, I D का मान क्या है, तो ये वाला मान, तो ये वाला मान रख देंगे तो ये समीकरण प्राप्त हो जाएगा। यही मैक्सवेल की जो है एम्पियर मैक्सवेल समीकरण है और चौथे समीकरण है। <coughs> तो समीकरण सी आर को एम्पियर मैक्सवेल की समीकरण कहते हैं। इस समीकरण द्वारा परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र के द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र के बीच संबंध दर्शाती है। तो, तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और class 12 के केमिस्ट्री, physics और मैथ के इंपॉर्टेंट टॉपिक पर वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.